Welcome back everyone, welcome to civil services study. देखिए UPPSC PCS की टेस्ट सीरीज चल रही थी जीएस की। सी सेट को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। समय कम है, कुछ प्रैक्टिस सी सेट की भी करते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, इसकी Playlist बना रखी है, उसी में ऐड कर दिया जाएगा इसको। देखिए सी सेट में जो है सौ प्रश्न आते हैं यूपीपीएससी के सी सेट में, और तैंतीस प्रश्न आपको करेक्ट करना है निगेटिव मार्किंग के बाद। वन थर्ड की इसमें निगेटिव मार्किंग है, जैसे जीएस में निगेटिव मार्किंग है, ठीक है। यूपीपीएससी के सी सेट में हिंदी ग्रामर भी आएगी, इंग्लिश ग्रामर भी आएगी, रीजनिंग के भी प्रश्न आएंगे पंद्रह से बीस, बीसों प्रश्न मैथ के भी आएंगे, इसमें कम्युनिकेशन संप्रेषण के भी प्रश्न आएंगे, मतलब सब कुछ ही पूछा जाता है देखा जाता है। तो चलिए प्रैक्टिस करते हैं इसकी, इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पर, ये रीजनिंग का प्रश्न है। रीना, मीना, टीना और बीना बैंक एटीएम की ओर मुख करके एक सीधे रेखा में खड़ी हैं, किंतु इसी क्रम में नहीं, मतलब ये जो क्रम दिया है इसी क्रम में नहीं। एक और चीज़ है, इन सभी ने अलग अलग रंग के वस्त्र पहने हुए हैं, जैसे कि नीला, पीला, हरा और लाल। कुछ और भी दिया है, जैसे कि बैंक एटीएम की लाइन में सबसे पीछे मीना खड़ी है और मीना ने लाल रंग के वस्त्र पहने हुए हैं। टीना जो है वो बीना के ठीक आगे खड़ी है, किंतु उसने नीले रंग के वस्त्र नहीं पहने हैं, मतलब ये जो टीना है उसने नीले रंग के वस्त्र नहीं पहने हैं, ठीक है। जो लाइन में सबसे आगे खड़ी है उसने पीले रंग के वस्त्र पहने हुए हैं, बीना सबसे आगे नहीं खड़ी है। आपको दो चीज़ें इसमें बतानी है, सबसे आगे कौन खड़ा है और बीना ने कौन से रंग के कपड़े पहने हुए हैं, और ये है आपके ऑप्शंस, ठीक है। सबसे आगे बीना खड़ी है, नीले रंग के वस्त्र पहने हुए हैं। सबसे आगे रीना खड़ी है और बीना ने लाल रंग के वस्त्र, नीले रंग के वस्त्र पहने हुए हैं। सबसे आगे टीना खड़ी है हरे रंग के, और सबसे आगे टीना खड़ी है नीले रंग के, ठीक है। इस प्रश्न का यहाँ उत्तर होगा इतने का, और इस वाले का सेकंड वाली लाइन में। चलिए, तो रीजनिंग के प्रश्नों को तरीका वही है, ठीक है। जो प्रश्न पत्र होता है उसके नीचे ही रंगना शुरू कर दीजिए। वैसे तो जो रफ कार्य के लिए बाद में भी जगह दी होती है, लेकिन वो समय उतना जाओगे फिर वापस आओगे। तो सबसे सही तरीका यह है कि मान लीजिए अगर प्रश्न आप हिंदी में सॉल्व कर रहे हो तो इंग्लिश वाले में रंगना स्टार्ट कर दीजिए, इंग्लिश में सॉल्व कर रहे हो तो हिंदी में, या नीचे जगह है तो वहीं स्टार्ट कर दीजिए। जैसे जैसे बोल रहा है वैसे वैसे करते जाइए, ठीक है। बैंक एटीएम की लाइन में सबसे पीछे मीना खड़ी है और लाल रंग के वस्त्र पहने हुए लोग कितने ही हैं, चार लोग हैं, ठीक है। चार पॉइंट इसको बना सकते हो यहाँ पर। सबसे पीछे मीना खड़ी है और लाल रंग के वस्त्र पहने हुए, तो सबसे पीछे मीना खड़ी है और लाल रंग के वस्त्र पहने हुए इसने, ठीक है। टीना बीना के ठीक आगे खड़ी है, किंतु उसने नीले रंग के वस्त्र पहने नहीं पहने। टीना जो है वो बीना के ठीक आगे खड़ी है, किंतु उसने नीले रंग के वस्त्र पहने। टीने टीना ने नीले रंग के वस्त्र नहीं पहने, तो या तो ये पीले रंग के वस्त्र पहनी होगी या फिर ये हरे रंग के वस्त्र पहनी होगी, क्योंकि रेड रंग तो मीना के लिए हो गया। अच्छा, आगे एक लाइन है, बीना सबसे आगे नहीं खड़ी है, ठीक है, तो हमने सही बना दिया, बीना सबसे आगे नहीं खड़ी है, बीना के आगे खड़ी है टीना, तो यानी जो रीना होगी वो सबसे आगे होगी, ठीक है। और क्या दिया है, उसने पीले रंग के वस्त्र पहने हुए हैं, जो लाइन में सबसे आगे खड़ी है उसने पीले रंग के वस्त्र पहने हुए हैं, तो रीना होगी पीले कलर वाली, ठीक है, येलो हो गई। तो अब क्लियर हो गया, ग्रीन कलर किसके लिए बच गया, टीना के लिए बच गया क्योंकि टीना ने नीले रंग के वस्त्र नहीं पहने, जो सबसे आगे खड़ा उसने पीले रंग के वस्त्र पहने, जो सबसे पीछे, तो पहले क्लियर हो गया मीना रेड कलर के वस्त्र पहने हुई है। अब बताना क्या सबसे आगे कौन खड़ा है, तो सबसे आगे रीना खड़ी है, और बीना ने कौन से कलर के कपड़े पहने हुए हैं, इसने तो नीले रंग के कपड़े पहने हुए हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रीना और ब्लू, यानी ऑप्शन नंबर बी। तो ये है बैंक एटीएम, ठीक है, इस तरह से बनेगा। सबसे पीछे मीना खड़ी है, लाल रंग के वस्त्र पहने हुए हैं उसने, ठीक है। टीना जो है वो बीना के ठीक आगे खड़ी है, टीना ने नीले रंग के नहीं पहने, यानी हरे रंग के पहने होंगे उसने। जो सबसे आगे खड़ा है पीले रंग के वस्त्र पहने, सबसे आगे रीना खड़ी है और बीना ने नीले रंग के वस्त्र पहने हुए हैं। तो प्रश्न में पूछा क्या था, सबसे आगे कौन खड़ा है, रीना, और इस बीना के कपड़े पूछे थे तो बीना ने नीले रंग के कपड़े पहने हैं, तो ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से तीसरी आकृति में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? तीन पाँच सत्रह कर दिया, एक सात पच्चीस कर दिया और चार दो क्वेश्चन मार्क क्या आएगा? देखिए यहाँ स्क्वायर क्यूब जोड़ना घटाना कुछ भी जो है रूल लग सकता है रीजनिंग में। तो तीन धन पाँच को इन्होंने सत्रह कर दिया, पाँच तीन आठ दूनी सोलह। देखिए यहाँ हो रहा है इसका स्क्वायर, ठीक है, यानी वर्ग हो रहा है। तीन का छः हो गया, पाँच का दस हो गया, सॉरी तीन का छः, तीन का नौ हो गया, पाँच का पच्चीस हो गया, तीन का नौ हो गया, पाँच का पच्चीस हो गया, दोनों को ऐड कर दीजिए, कितना हो गया, थर्टी फोर हो गया, और उसका हाफ यहाँ पर लिखा है सत्रह, ठीक है। इस तरह से सात का फोर्टी नाइन उनचास हो गया, एक का तो एक ही होता है, पचास हो गया, पचास का हाफ पच्चीस लिखा है, चार चक सोलह हो गया और दो दूनी चार हो गया, ठीक है, सोलह चार बीस हो गए और बीस का हाफ यानी दस आना चाहिए यहाँ पर, तो सी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। Find the correctly spelt correspondence. Correspondence सही स्पेलिंग कौन सी है? कॉरेस्पॉन्डेंस, कॉरेस्पॉन्डेंस का अर्थ होता है पत्र व्यवहार, पत्र व्यवहार। तो कोरेस, कोरेस, कोरेस ये गलत है, डबल आर बनेगा, कोरेस इतना सही है। कॉरेस्पॉन्डेंसेस नहीं होता, ये गलत है, कॉरेस्पॉन्डेंस होगा, ठीक है, ए हो जाएगा। Correspondence, P O N D E N C E, P O N D E N C E, D A N C E नहीं है, ठीक है, ये भी गलत है। तो कॉरेस्पॉन्डेंस पत्र व्यवहार, C O double R E S P O N D E N C, dence, ठीक है, D E N C E.
क्वेश्चन नंबर फोर है, बाल्टी और तंबाकू कैसे शब्द हैं? बाल्टी, तंबाकू, आलपिन, ये पुर्तगाली शब्द हैं, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो तंबाकू हो गया, बाल्टी हो गई, पुर्तगाली शब्द हैं। इसके अलावा आलपिन इंपॉर्टेंट है जो पूछी जाती है, गमले को भी याद रखिएगा। वस्ता, मेज, बटन, कारतूस, तिजोरी, तौलिया, फीता, चाबी, अचार, संतरा, साबुन, ये सब पुर्तगाली शब्द हैं। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं यूपीपीसीएस की। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसका मिलान सही नहीं हुआ? यह है शब्द, यह है भाषा। स्टेशन अंग्रेजी भाषा का शब्द, गिरफ्तार फारसी भाषा का शब्द, कैंची तुर्की भाषा का शब्द, इस्तीफा अरबी भाषा का शब्द। देखिए स्टेशन हो गया, अस्पताल हो गया यानी हॉस्पिटल, ये अंग्रेजी के शब्द हैं। गिरफ्तार फारसी भाषा का शब्द है, कैंची तुर्की भाषा का शब्द है, इस्तीफा अरबी भाषा का शब्द है, फारसी नहीं है। तो इस्तीफा जो है एक अरबी शब्द है। देखिए विदेशी भाषाओं से हिंदी भाषा में आए शब्दों को जो है विदेशज शब्द कहते हैं, तो ये भी पूछे जाते हैं सी सेट में। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्द कामदेव के पर्यायवाची हैं? यूपीपीएससी के सी सेट में सौ में से जो है अठारह से बीस प्रश्न हिंदी ग्रामर के आएंगे, ठीक है, और दस से बारह प्रश्न जो है इंग्लिश ग्रामर के आते हैं, और दोनों में एक एक पैसेज आता है जिससे चार से पाँच प्रश्न पूछे जाते हैं। तो किस विकल्प के सभी शब्द कामदेव के पर्यायवाची हैं? कामदेव का पर्यायवाची मदन है, लेकिन बाजी नहीं है, बाजी घोड़े का पर्यायवाची है, पंकज कमल का पर्यायवाची है, सुधांशु चंद्रमा हो गया, इसको हटा दीजिए। तो अनंग मदन मनोज, ये डी में जो है सारे के सारे कामदेव के पर्यायवाची हैं। इंपॉर्टेंट है कामदेव के पर्यायवाची। तो अनंग, मदन, मनोज, मनमथ, रतिपति, रतिनाथ आदि ये सब कामदेव के पर्यायवाची। यति नहीं, रति, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। Find the correctly spelled temperature, cigarette, aberrant और सर्विलेंस, यानी निगरानी रखना। तो करेक्ट कौन सा? टेम्परेचर, टेम्पा नहीं होता, टेम्पे होता है, पी ई आएगा और आर ए आएगा, ठीक है, पी के बाद ई आएगा, आर के बाद आएगा। टेम्परेचर, सिगरेट डबल टी बनेगा सिगरेट में, अबेरेंट डबल आर बनेगा, ठीक है, सर्विलेंस, सर्विलेंस ये करेक्ट है टी। तो सर्वेलेंस यानी निगरानी, बाकी करेक्ट फॉर्म जो होंगे वो temperature, temperature T E M P E R A T U R E, cigarette double T बनेगा, C I G C I G A R E double T. Aberrant, aberrant important है, इसका अर्थ होता है धर्म पथ से हटने वाला।
चलिए क्वेश्चन नंबर एट पर जी, find the correct preposition. There was a table dash me, there was a table before me, of me, after me, besides me. There was a table before me, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पर। तो there was a table before me. Question number nine पर आ जाइए। Identify the grammatically incorrect sentence. I am used painting, they love to sing, I took forward to seeing you, I used to live in America. कौन सा इनकरेक्ट है? देखिए I used to live in America, used to live in America correct है। I look forward to seeing you, ये भी सही है। They love to song, they love to song, I am used to painting, to की वजह से गलत हो गया है, ठीक है। I am used to painting, तो टू एज ए प्रपोजिशन के फॉर्म में जब यूज़ होता है, I am used to painting, I look forward to seeing you, ठीक है। सीइंग की जगह सी होता तो गलत हो जाता। I used to live in America, they love to sing. Question number दस पर आ जाइए। श्रेणी क्रम में आगे आने वाले अंक की पहचान कीजिए। तीन, चौबीस, पाँच, एक सौ बीस, बीस, सात, तीन सौ छत्तीस और नौ डैश। क्या है ये? देखिए यहाँ हो रहा है क्यूब यानी घन। तीन का होता है सत्ताईस, तो सत्ताईस की जगह चौबीस लिखा है। तीन इसको माइनस करो तो चार तीन सात चौबीस हो गया, ठीक है। पाँच का होता है एक सौ पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस में से पाँच का एक सौ बीस, सात का होता है तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस में से सात जाएंगे तो तीन सौ छत्तीस, और नौ का होता है सात सौ उनचास, सात सौ उनचास में से नौ जाएंगे तो कितना हो जाएगा, सॉरी सात सौ उनतीस होता है, ठीक है। सात सौ उनतीस में से नौ जाएंगे तो सात सौ बीस हो जाएगा, यानी सी हो जाएगा इसका आंसर। तो कुछ इस तरह से है ये, जैसे कि तीन का क्यूब सत्ताईस, सत्ताईस में से तीन गए तो चौबीस, पाँच का एक सौ पच्चीस माइनस पाँच एक सौ बीस, सात का तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस में से सात जाएंगे तो तीन सौ छब्बीस, ठीक है। और फिर नौ का सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस में से नौ जाएंगे तो हो जाएगा सात सौ बीस। अगर आठ होता तो आठ का पाँच सौ बारह होता है, और दस होता तो दस का जो है एक हज़ार होता है। देखिए अगर स्क्वायर पूछ ले तो एक से ट्वेंटी तक कम से कम रीजनिंग में इतने याद ही होने चाहिए, और क्यूब भी कम से कम एक से दस तक तो याद होने चाहिए, इंपॉर्टेंट है रीजनिंग के लिए। और ए से लेके जेड तक, ए से लेके जेड तक मुंह जबानी याद होना चाहिए कि ए कौन से नंबर का, जैसे जेड छब्बीसवें नंबर का है, ठीक है, ए पहले नंबर का है, टी ट्वेंटी नंबर का है, I nine number का है, ये सब पता होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए मदन कहता है कि यह मेरे दादा के इकलौते पुत्र की पत्नी है। तस्वीर की महिला का मदन से क्या संबंध है? मदन कहता है कि यह मेरे दादा, मान लीजिए तस्वीर हो गई, यह मेरे दादा के इकलौते पुत्र, मेरे दादा के इकलौते पुत्र यानी मदन के दादा के इकलौते पुत्र, उसके पिताजी उसके पिताजी की वो पत्नी है, तो मदन की माँ हो गई, माताजी हो गई है, ठीक है, तो सी हो गया इसका आंसर, ठीक है, तस्वीर की महिला का मदन से माता है उसकी। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित शब्दों में विषम को चुनिए, विषम को चुनिए। मोती, हीरा, कोयला, ग्रेफाइट, तीनों के नीचे मिनरल्स हैं, मोती सीपी से, ठीक है, तो ए विकल्प यहाँ पर विषम हो जाएगा, मोती। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित शब्दों से विषम को चुनिए। रोगाणु, सूक्ष्मदर्शी, माइक्रोफोन, सूक्ष्म फिल्म, यहाँ विषम हो जाएगा रोगाणु, ठीक है, सूक्ष्मदर्शी, माइक्रोफोन, सूक्ष्म फिल्म, ये एक तरह से यंत्र हो गए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। यदि किसी माह की दसवीं तिथि रविवार के तीन दिन पहले पड़ती है तो दूसरी तिथि किस दिन पड़ेगी? मंगलवार को, बृहस्पतिवार को, बुधवार को, शुक्रवार को। यदि किसी महीने की दसवीं तारीख, ठीक है, तो दस तक, सात तक, आठ तक, सबसे आसान तरीका है इनका, उतनी संख्या जल्दी से लिख लीजिए और उसको जो है काउंट कर लीजिए। तो यदि किसी महीने की दसवीं तिथि रविवार के दिन पड़ती है तो दूसरी तिथि किस दिन पड़ेगी? तो इसका आंसर हो जाएगा बुधवार, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्या कह रहा है? यदि किसी महीने की, यदि किसी महीने की दसवीं तिथि रविवार के दिन पड़ती है, यदि किसी महीने की दसवीं तिथि रविवार के तीन दिन पहले पड़ती है, ठीक है, यदि किसी महीने की दसवीं तिथि जो है वो रविवार के तीन दिन पहले पड़ती है तो दूसरी तिथि किस दिन पड़ेगी? यदि किसी महीने की जो दसवीं तिथि है वो रविवार के तीन दिन पहले पड़ रही है, रविवार के तीन दिन पहले पड़ रही है, यानी रविवार को, रविवार के, रविवार के तीन दिन पहले, तो बारह, पहला, दूसरा और तीसरा, रविवार के तीन दिन पहले पड़ रही है दसवीं, तो दस तारीख को बृहस्पतिवार होगा। अब क्या पूछ रहा अब इसी महीने का, ठीक है, इसी माह का जो दूसरी तिथि है वो किस दिन पड़ेगी? तो यहाँ से कम कर लीजिए, ये हो जाएगा बुधवार, मंगलवार, सोमवार, रविवार, शनिवार, शुक्रवार, बृहस्पतिवार, तो दो तारीख का क्या हो जाएगा? बुधवार हो जाएगा, यानी वेडनेसडे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। छत्ता मधुमक्खी का तो ऊंचा नीड़, ऊंचा नीड़ मतलब ऊंचा घोंसला इनमें से कौन बनाता है? तोते का, कबूतर का, चिड़िया, गरुड़ का, सी हो जाएगा गरुड़। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आ जाइए। किसी खास कोड में रेल को पाँच सात नौ छः लिखा जाता है, टेप को तीन सात चार आठ लिखा जाता है, तो उसी कोड में पेयर को कैसे लिखा जाएगा बताइए।
देखिए अल्फ़ाबेटिकल में आर कौन से नंबर का अक्षर है, ए कौन से नंबर का, तो ए के सामने तो सात लिखा है जबकि ए पहला है, आई नाइन, ठीक है, यहाँ ठीक है, लेकिन टी कुछ और पी कुछ और लिखा है। कॉमन को देख लीजिए। अच्छा यहाँ ए को जो है इन्होंने सेवन लिखा है और यहाँ भी ए को इन्होंने सेवन लिखा है, तो यहाँ भी ए का सेवन हो जाएगा, यानी सेकंड सेवन तो कॉमन है। यहाँ आर को इन्होंने सिक्स लिखा है, यहाँ आर को सिक्स लिख के देखते हैं, ठीक है, और यहाँ सेवन लिख देते हैं। और क्या है, पी, पी को यहाँ पर इन्होंने फोर लिखा है और यहाँ पी को फोर लिखा है, ठीक है, पी को यहाँ फोर लिखा है, पी को यहाँ फोर लिखा है, तो फोर आ जाएगा और यहाँ नाइन हो जाएगा आई, ठीक है, आई यहाँ पर नाइन हो गया और आई यहाँ पर नाइन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका फोर सेवन नाइन फाइव, ठीक है, फोर सेवन नाइन फाइव, तो ए हो जाएगा ना four seven nine five. Printing mistake कैसे हो गई, पेयर को फोर सेवन नाइन फाइव। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। नौ दिन पहले मोहिनी सिनेमा देखने गई, वह केवल बृहस्पतिवार को ही सिनेमा देखने जाती है, आज सप्ताह का कौन सा दिन है? नौ दिन पहले मोहिनी सिनेमा देखने गई, वह केवल बृहस्पतिवार को ही सिनेमा देखने जाती है, आज सप्ताह का कौन सा दिन है? तो आज सप्ताह का कौन सा दिन हो जाएगा? आज सप्ताह का दिन हो जाएगा सैटरडे, ठीक है, शनिवार। देखिए नौ दिन पहले मोहिनी सिनेमा देखने गई, ठीक है, तो आज मान लीजिए दसवां दिन है, नौ दिन पहले गई ना तो आज दसवां दिन है, तो आज क्या है? आज है शनिवार, ठीक है, और नौ दिन पहले क्या हो जाएगा? नौ दिन पहले हो जाएगा बृहस्पतिवार। नौ दिन पहले मोहिनी सिनेमा देखने गई, केवल बृहस्पतिवार को ही सिनेमा देखने जाती है, तो आज कौन सा दिन हो जाएगा? आज सप्ताह का कौन सा दिन होगा, यानी आज दसवां दिन है तो दसवां दिन हो जाएगा शनिवार का। इसको काउंट भी कर सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। यदि आने वाले कल के दो दिन बाद शुक्रवार है तो बीते हुए कल के दो दिन पहले सप्ताह का कौन सा दिन था? यदि आने वाला कल, मान लीजिए ये आज है, ठीक है, आने वाला कल ये पॉइंट हो गया, आने वाले कल के दो दिन बाद, तो यहाँ यहाँ ये शुक्रवार हो गया, तो बीते हुए कल, बीता ये आज है तो बीता हुआ कल ही होगा, बीते हुए कल के दो दिन पहले, बीते हुए कल के दो दिन पहले यानी यहाँ सप्ताह का कौन सा दिन होगा? तो यहाँ सप्ताह का दिन हो जाएगा शनिवार, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए।
कुछ इस तरह से, जैसे आने वाले कल के दो दिन बाद शुक्रवार है, आने वाला कल यानी पहले तो आज आएगा ना, आने वाला कल कौन सा होगा, ये पॉइंट। आने वाले कल के दो दिन बाद यानी एक दो शुक्रवार है, तो बीते हुए कल, बीते हुए कल ये वाला पॉइंट होगा, बीते हुए कल के दो दिन पहले कौन सा पॉइंट होगा, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ से अगर इसको पीछे की तरफ जाएंगे तो ये शुक्रवार हो जाएगा, ये वाला पॉइंट हो जाएगा बृहस्पतिवार, ये बुधवार हो जाएगा, और आज जो है, आज मंगलवार है, और जो बीता एक दिन कल वो सोमवार हो जाएगा, उससे पहले का रविवार हो जाएगा, और उससे पहले का शनिवार हो जाएगा, और यही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। जैसे किसी गाय के लिए बछड़ा है वैसे ही किसी बकरी के लिए क्या है, मेमना हो जाएगा यानी लैम्ब। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। मछली जैसे जल से संबंधित है वैसे ही चिड़िया किससे संबंधित है, वायु नहीं, आकाश में उड़ती है ना, तो ए है इसका आंसर, मछली पानी में रहती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आ जाइए। जैसे जहाज कप्तान से संबंधित है वैसे ही अखबार किससे संबंधित है। देखिए प्रश्न आसान लग रहे हैं लेकिन एग्जाम हॉल में गलत हो जाते हैं छोटी सी गलती से। जहाज कप्तान से संबंधित तो अखबार का क्या हो जाएगा, संपादक, ठीक है, बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर आ जाइए। पोशाक दर्जी सीता है तो बढ़ई क्या करता है, लकड़ी का काम या फर्नीचर बनाएगा? फर्नीचर सही होगा, लकड़ी गलत है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर आ जाइए। मोची चमड़े से संबंधित है तो दर्जी किससे, कमीज से, कपड़े से, धागे से, किससे? कपड़ा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर आ जाइए। पुस्तक सेल्फ में रखी जाती है तो कपड़े हैंगर पे लटकाओगे या कबर्ड में रखोगे, वार्डरोब में या ब्यूरो तो हटा ही दीजिए। तो सेल्फ में किताब रखी जाती है, पुस्तकें, तो कपड़े कबर्ड में रखे जाएंगे, हैंगर पर नहीं लटकेंगे। ए है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित शब्दों में से विषम शब्द को चुनिए। पत्र, speed post, M S M S, money order. देखिए मनी ऑर्डर फिजिकल जाएगा, स्पीड पोस्ट फिजिकल जाएगा, पत्र ये एक इलेक्ट्रॉनिक माध्यम है, एस एम एस, तो यही जो है विषम हो जाएगा, तो सी है इसका आंसर। तो ये कुछ ट्वेंटी फाइव प्रश्न थे प्रैक्टिस के लिए, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा और साथ ही साथ रीजनिंग, सॉरी सी सेट की प्रैक्टिस करते रहिए जीएस के साथ साथ, क्योंकि तैंतीस प्रश्न भी कभी-कभी आने में तीन या चार या दो प्रश्नों की कमी पड़ जाती है और जीएस में क्वालिफाइड होते हुए भी सी सेट की वजह से फेल हो जाते हैं। तो सी सेट को भी हर दिन कम से कम आधे से एक घंटा दीजिए, क्योंकि समय कम है, चौदह तारीख को एग्ज़ाम है। बाकी UPPSC की फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त करने के लिए आप पेड Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हो, ये नंबर इस पर कॉल या WhatsApp करके। और जीएस के प्रश्नों की फुल टेस्ट पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं पेड Telegram ग्रुप में, ये नंबर है। प्रैक्टिस करते रहेगा हर दिन।